मेरे channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें। Hi everyone, welcome to my channel. आज हम एक न्यू डेवलपमेंट के बारे में बात करने जा रहे हैं। अपना जैसे textile का आ, हर चीज़ में आप देखना, मतलब क्वालिटी कंसस हो गया, स्पीड प्रोडक्टिविटी कंसस हो गए, उस हिसाब से लैब फार्मर में अभी तक का जो जो हुआ मैं बता दूं आपको। सबसे पहले ज़माने में क्या होता था, स्लाइबर लैब था, उसमें कुछ लैब पढ़ाते थे, फिर वो लैब लेके दूसरा मशीन रिबन लैब पे लगाते थे, फिर वहाँ से जो लैब निकलता था कोमर में लगता था। उस ज़माने में अपना क्या होता था, पचास पचपन ग्राम पर मीटर अपन रखते थे, इससे ऊपर नहीं रखते थे। और कुंबर भी उस ज़माने में जो था, मतलब बोलो डबल डिलीवरी वाला L E seven by four था, एल के टू फिफ्टी था सिंगल डिलीवरी वाला, वो सब उसमें ही एडजस्ट हो जाता था। अभी जब से अपना हाई स्पीड कुंबर आ गया, छः सौ neps पर मिनट, पाँच सौ पचास neps पर मिनट, फीट पर निप फाइव पॉइंट नाइन तक आ गया, तो उस केस में अपना एल एस टेन और यूनिलैब चालू हुआ। ये जो दो प्रोसेस था इसको लेके एक ही प्रोसेस कर दिए, मतलब इसमें डबल हेड रहता है, मतलब ऐसे समझ लो बीस मतलब बीस स्लाइबर लगेगा बेकर का, तो दस स्लाइबर ऐसे ऐसे आता था, दस स्लाइबर ऐसे आता था, फिर वो drafting होता था, यहाँ पे drafting होके आगे ऐसे ही लेयर आता था, फिर वो दस स्लाइबर आता था, यहाँ पे फिर drafting होता था, ठीक है, यहाँ पे फिर drafting होगा और दस स्लाइबर आके फिर यहाँ पे स्क्वीज होके ऐसे ही दस दस बीस स्लाइबर का ऐसे आके फिर लैब बनता था, ये लैब बनता था, ठीक है। अब इस पर क्या डिमेरिट हुआ, जैसे ये दो हेड का रहा ना, तो उसमें अपन को क्या क्या दिक्कत गया, जैसे समझ लो ग्राम पर मीटर मैनुअली चेक करते थे, मतलब लैब निकलने के बाद इसको फैला के एक मीटर काट के देखते थे कितना ग्राम पर मीटर है। फिर एडजस्ट करने के लिए इसमें गियर चेंज करना पड़ रहा था ड्राफ्ट सेट करने के लिए, बड़ा लेंथी प्रोसेस है। जैसे रनिंग फिटर वगैरह रहते हैं, उतना अक्वेंटेड नहीं है कि अपन गियर चेंज करके ड्राफ्ट सेट करें, तो उसमें ये दिक्कत रहता था। और दो हेड का जो था उसमें लेयर टू लेयर अगर बराबर मैचिंग नहीं बैठा ना, लैप लीकिंग का बहुत दिक्कत आता था, लैप लीकिंग होता था।
और इसमें डफिंग टाइम भी बहुत ज़्यादा रहता था। डफिंग टाइम मतलब ये मान लो 25-30 परसेंट हो जाता था और एफिशिएंसी भी 50 से 60 तक ही आता था, ज़्यादा नहीं आता था। और वो <clears throat> इसमें ग्राम पर मीटर ज़रूर बढ़ गया था, इसमें भी 80 ग्राम तक आ गया था, लेकिन इसमें ये दिक्कत गया क्वालिटी ऑफ कोम्बर स्लाइबर अच्छा नहीं रहता था, लैप लीकिंग होता था, और वो जो ग्राम पर मीटर जैसे कम ज़्यादा हो तो टेबल स्टॉप मसल और एक्टिवेट हो जाता था, कोम्बर बार बार बंद पड़ जाता था। तो इसको अवॉइड करने के लिए एक सोल्यूशन निकाले, ये अपना LH-20 करके है, ठीक है, LH-20। उसमें क्या हो गया, ये एक हेड मिटा दिया गया, ठीक है, एक हेड मिटा दिया गया और इसमें अपना <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा 20 स्लाइबर तक लगा सकते हो। तो नॉर्मली 14-15 स्लाइबर लगा के एक हेड में इसको बढ़ा लिए, एक हेड में इसको बढ़ा लिए। और इसमें <clears throat> एक हेड में बढ़ाने के बाद क्या हुआ देखो, वो ये जो अपना जैसे 15-20 स्लाइबर यहाँ लगा है, 15-14 ऐसे जनरली चलता है। तो आप क्या करोगे, सबसे बढ़िया इसमें जो है स्टैंडर्ड ग्राम पर मीटर फीड कर देना, स्टैंडर्ड फीडिंग ऑफ ग्राम पर मीटर। और इसमें आप प्लस माइनस कितने ग्राम अलाउ कर सकते हो वो भी लिखना। समझ लो प्लस माइनस 2 ग्राम अपन अलाउ कर सकते हैं। समझ लो अपन 75 ग्राम का फीड किए तो 73 से <clears throat> 77 ग्राम तक वो अलाउ कर देगा। अगर 72 आ गया या 78 आ गया, लैप फॉर्मर चलने नहीं देगा, बंद हो जाएगा। उसमें लिखेगा आप चलाना चाहते हो तो ओके करके चलाओ, मतलब ख़राब माल जाने दो। तो ऐसे कोई भी टेक्नीशियन नहीं बोलेगा कि ख़राब माल जाने दे। तो इसको क्या करेगा, फाइन ट्यूनिंग करने के लिए इसमें सर्वो ड्राफ्ट सिस्टम है, मतलब 1-2 ग्राम बढ़ाना घटाना, तो इसमें कंप्यूटर में आप फीड कर दोगे अपना आप वो बढ़ जाएगा या घट जाएगा, जो भी रिक्वायरमेंट है कर जाएगा। उसके बाद <clears throat> इसमें और एक प्लस पॉइंट है, इसमें पूरा शिफ्ट का कितना ग्राम पर मीटर का माल निकाला सब डिटेल आता है, और पूरा शिफ्ट का एवरेज भी आएगा कितना ग्राम पर मीटर अपने चलाया। ये चीज़ इसमें प्लस पॉइंट है। और उसके बाद देखिए इसमें और भी बहुत सारे प्लस पॉइंट है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला देखिए, कंसिस्टेंसी इन नाइल परसेंटेज, मतलब नाइल परसेंटेज आप समझ लो चौदह परसेंट डिसाइड किया, पंद्रह सोलह जो भी डिसाइड किया, उसमें अगर ए वाला सिंगल हेड वाला अगर LH-20 का लैप लगा, आपके बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ेगा, ज़्यादा वेरिएशन नहीं आएगा, नल कंसिस्टेंसी रहेगा। बार बार आपको इंडेक्स छेड़ना नहीं पड़ेगा, नल इंडेक्स बार बार कुछ करना नहीं पड़ेगा। सिंगल हेडेड लैप फॉर्मर आपको बताया था, ये एक ही बार में पंद्रह स्लाइबर चौदह स्लाइबर जो भी है एक बार में ड्राफ्टिंग होकर आगे आ जाएगा, इसको बोलते हैं single headed. Floor area reduced, आप देख लो, आपको नक्शा करके बताया था, दो हेडेड पे बहुत जगह चाहिए और सिंगल हेडेड में कम से कम जगह में हो जाएगा। फ्लोर एरिया कम हो जाएगा तो बिल्डिंग कॉस्ट कम हो जाएगा आपकी, ये प्लस पॉइंट है। फीड अप टू पाँच कुंबर ऑफ छः सौ निप्स पर मिनट, छः सौ निप्स पर मिनट अगर चला तो पाँच कुंबर चल जाएगा। और इसमें फीड पर निप में मैक्सिमम लेग चलता हूँ, फाइव पॉइंट नाइन लेग चलता हूँ। अगर छः कुंबर चलानी है एक LH-20 से तो पाँच सौ पचास एन पी एम में चल जाएगा। और दूसरा चीज़ देखो, आज one headed very smooth appearance of laps, जैसे कि आपको बताया वो सिंगल हेडेड लैप फॉर्मर है, वो लैब का लेयर बाय लेयर जो रहता है पूरा स्मूथ यूनिफॉर्म रहता है, स्मूथ मतलब <coughs> यूनिफॉर्म रहता है। No lap leaking for comber, ये बहुत बढ़िया चीज़ है, इस पर लैप लीकिंग का सवाल ही नहीं आता, बराबर लैप चलता है, लीकिंग नहीं होता ज़्यादा। और मैक्सिमम स्पीड अप टू दो सौ एम पी एम, दो सौ एम पी एम तक आप इसको चला सकते हो। मैंने तो इसको एक सौ नब्बे तक चलाते हुए देखा, एक सौ नब्बे एम पी एम, उससे ऊपर भी दो सौ तक उसका मैक्सिमम दे रखा। ठीक है, आपकी एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे में आपकी प्रोडक्शन निकल जाता है तो बहुत बढ़िया है। ग्राम पर मीटर में रन अप टू अस्सी ग्राम, अस्सी ग्राम मैक्सिमम दिया हुआ। अपन कोशिश करते हैं अस्सी तक नहीं पहुंचाना, कम से कम चौहत्तर, पचहत्तर, अठहत्तर तक तो चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वेरी लेस डफिंग टाइम, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है। पहले ज़माने का जो, अ, मतलब sliver lap, ribbon lap, L S ten या यूनी लैप जो था, इस पर डफिंग साइकिल जो होता है बहुत टाइम लेता है। तो इसको ये मॉडिफाई करके ऐसे सिस्टम बनाया, मतलब तीस चालीस सेकंड में डफ निकल जाता है, फिर चालू हो जाता है। तो इसमें डफिंग टाइम सबसे इम्पोर्टेंट ये कम किया। एफिशिएंसी में अचीव अप टू बहत्तर परसेंट, सेवेंटी टू परसेंट एफिशिएंसी आराम से अचीव हो जाता है उसमें।
बहुत बढ़िया मतलब प्रोडक्टिविटी आता है। इसलिए soft waste generation less point five percent, जैसे कि सिंगल हेडेड है और इसमें बहुत बढ़िया यूनिफॉर्म लैब बनता है, लैब का टुकड़ा ज़्यादा नहीं बनता, लैब वेस्टेज नहीं होता, तो इसमें आपको point five percent soft waste कम बनता है। और सॉफ्ट वेस्ट का जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, पावर है, वो बचत हो जाएगा आपकी, ये एक प्लस पॉइंट है। दूसरा चीज़ देखो, servo draft adjust gram per metre automatically. आपको जैसे समझ लो पचहत्तर ग्राम का आपने स्टैंडर्ड डाला हुआ कंप्यूटर में और प्लस माइनस दो ग्राम डाला, मतलब तिहत्तर से सतहत्तर तक जाएगा। अगर तीन ग्राम चार ग्राम का प्लस आया माइनस आया, ऑटोमेटिकली बंद कर देगा। बंद कर देगा तो आपको फिर सर्वो ड्राफ्ट से इसको माइन्यूटली एडजस्टमेंट करना ताकि जो आपकी स्टैंडर्ड ग्राम पर मीटर वो आ जाए। No need to check gram per metre manually. जैसे आपको लैब फॉर्मर का जो लैब बनता है, इसको क्या ज़मीन पे फैला के एक एक मीटर काट के मैनुअली वजन करते थे, वो सिस्टम नहीं चाहिए। मैनुअली वजन करना ज़रूरत नहीं है। डिस्प्ले में पूरा शिफ्ट का एक ग्राम पर मीटर आ जाएगा, एवरेज ग्राम पर मीटर आ जाएगा। जो आपको एडजस्टमेंट करना है आप कर सकते हो, मैनुअली चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इंक्रीजेस प्रोडक्शन अप टू तेरह टन पर डे, ये सबसे बढ़िया चीज़ है। देखो आपको कम से कम साढ़े बारह टन तो अजीब हो जाता है, तेरह टन मैक्सिमम लेकर हम चलते हैं, साढ़े बारह टन तो आप आराम से अचीव कर सकते हो एक लैब फॉर्मर से। उसके बाद table stop motion less activated, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। देखो जैसे अपना लैब फॉर्मर में जो लैब निकलता है, अगर उसमें वेरिएशन ज़्यादा रहेगा, समझ लो कोई पचहत्तर ग्राम के आपने टारगेट फिट कर रखा, उसमें सत्तर ग्राम भी आ गया, अस्सी ग्राम भी आ गया, ऐसे मोटा पतला स्लाइबर आएगा। टेबल स्टॉप मोशन जो कुंभर का होता है वो बार बार एक्टिवेट होगा, बार बार एक्टिवेट होगा तो कुंभर का एफिशिएंसी बन खराब हो जाता है। तो अगर एल एस ट्वेंटी आप लिए हैं और कुंभर में एफिशिएंसी आप आराम से ninety four ninety five percent तक निकाल सकते हो। अगर सर्वो लैब है, मैं तो बोल रहा हूँ ninety six ninety seven percent तक भी निकाल सकते हो, अगर ऑटोमेटिक पीसिंग वाला अगर लिए हो, नहीं तो चौरानवे परसेंट से कहीं कम नहीं जाएगा। उसका बाद इसका जो क्वालिटी ऑफ स्लाइवर, इसका जो कोम्बर का स्लाइवर होता है यू परसेंट बहुत बढ़िया आता है, क्वालिटी ऑफ स्लाइवर बढ़िया आता है, क्योंकि आपकी नाइल का परसेंटेज जो है वो कंसिस्टेंसी रहा, क्वालिटी बढ़िया रहा स्लाइवर का, तो ऑटोमेटिकली आपके अगला प्रोसेस में वो फ़ायदा होता है। तो एल एस ट्वेंटी है, न्यू डेवलपमेंट मशीन है, मैं तो इसको रिकमेंड करता हूँ, बहुत बढ़िया मशीन है और हमने इसमें काम भी किए और देखा भी, इसका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहता है। तो आपको ये न्यू डेवलपमेंट वाला टॉपिक आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। Thank you.